तो क्या फ्रेंड्स आप भी मेरी तरह खूबसूरत काले घने लंबे बाल पाना चाहते हैं? दरअसल मैंने अपने बालों पर शैंपू लगाना बिल्कुल छोड़ दिया है। मैं अपने बालों को वॉश करने के लिए हमेशा नेचुरल और आयुर्वेदिक तरीके ही इस्तेमाल करती हूँ। आज जो मैं मेथड आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो आपके हेयर फॉल को रोकेगा, सफ़ेद बालों को आने से रोकेगा, बालों को चमकदार और शाइनी भी बनाएगा। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ बटर मिल्क यानी कि छाछ। आप में से बहुत सारे लोग जानते होंगे कि बालों को खूबसूरत और हेल्दी बनाने के लिए छाछ बहुत फ़ायदेमंद होती है। इसके अंदर lactic acid, protein, vitamin A, vitamin D, vitamin B twelve, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। दूसरा इंग्रेडिएंट जो हम इसमें यूज़ करने वाले हैं that is multani mitti. Multani mitti जो होती है एक्चुअली हमारे स्कैल्प का पीएच लेवल होता है 4.5, ठीक है। शैंपू अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो हमारे स्कैल्प के पीएच लेवल को ये अनबैलेंस कर देता है, लेकिन अगर आप अपने बालों को multani mitti से धोते हैं ना तो ये आपके स्कैल्प के पीएच लेवल को मेंटेन बनाए रखता है और स्कैल्प पे जितने भी बैक्टीरियल फंगल इन्फेक्शन होते हैं उन्हें खत्म करता है। आपकी स्कैल्प पर जो नेचुरल मॉइस्चर होता है उसे लॉक करके बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है और साथ ही एक तरह से कहा जाए तो multani mitti आपके बालों के लिए शैंपू और कंडीशनर दोनों का ही काम करती है। दो चम्मच के करीब मैंने multani mitti को आधा गिलास छाछ में मिक्स कर लिया है। काफ़ी लोगों को बाल धोते समय बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, गुच्छों की फॉर्म में बाल निकल निकल कर आते हैं। तो मैं अपने बालों को वॉश करने से पहले उन्हें कंघी ज़रूर करती हूँ और जिसके लिए मैं इस्तेमाल करती हूँ नीम की लकड़ी से बना हुआ वुडन कॉम्ब यानी कि लकड़ी का कंघा, जो कि प्लास्टिक से बने हुए कंघे के कंपैरिजन में कई गुना बेहतर होता है। अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट पर इजीली आपको मिल जाएगा या फिर आपके शहर के किसी भी कॉस्मेटिक शॉप पर भी इजीली आपको ये मिल जाएगा। जो लकड़ी का कंघा होता है अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो आपके दो मुँहे बाल नहीं आते हैं, साथ ही आपके हेयर फॉल को भी काफ़ी हद तक खत्म कर देता है। हमारी स्कैल्प पर ब्लड के सर्कुलेशन को ये बढ़ाता है, जिससे कि जो स्कैल्प के पोर्स होते हैं वहाँ तक ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स जा पाते हैं और नए बाल उगने लगते हैं। जिनको स्कैल्प बाल्डनेस की प्रॉब्लम होती है धीरे धीरे वो भी खत्म हो जाती है। नेचुरल ऑयल्स को ये बढ़ाता है, जिससे कि हमारे बालों की जड़ें मजबूत होती है। आप देख सकते हैं मेरे बालों में कितनी ज़्यादा शाइन आ रही है। तीन दिन पहले का ये क्लिप है, मैंने हेयर बाथ नहीं लिया है तीन दिन से, तो तब आप तब भी मेरे बालों में इतनी ज़्यादा शाइन है। अब मैं अपने हेयर बाथ ले रही हूँ, तो इसके लिए आपको अपने बालों को आगे की तरफ झुका लेना है और जो हमने आधा गिलास छाछ में दो चम्मच के करीब multani mitti को मिलाकर घोल बनाया था उसे आप अपने बालों पर इस तरीके से डालना शुरू कर दें। ये थोड़ा सा फैलेगा तो आप इसे अपने बालों पर ले लें, क्योंकि ये पतला होता है और इसे पतला ही लगाया जाता है। तो इसको लगाने का यही तरीका है, आप बाथरूम में इस प्रोसेस को करेंगे, जो भी गिरेगा ये रेमेडी आप उसे अपने बालों पर ही ले लेंगे, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होने देंगे और अपने पूरे बालों में अच्छे से आपने ये कवर कर लेना है। आप चाहें तो किसी बड़े जने की मदद भी ले सकते हैं अपनी फैमिली में से। अब इसे लगाने के बाद आपने तीन से चार मिनट अपनी उंगली के जो टिप्स होते हैं, ठीक है, जो आपके पोर्स होते हैं, नाखून नहीं, आपके जो पोर्स हैं उनसे आपने अपनी स्कैल्प की मसाज करनी है, जिससे कि आपकी स्कैल्प पर ये जो multani mitti और छाछ का मिश्रण है वो अच्छे से लग जाए और साथ ही ब्लड सर्कुलेशन भी हो। ठीक है, मसाज करने के बाद तीन से चार मिनट के बाद आपने अपने बालों को इस तरीके से क्लेचर से टक कर लेना है। लड़के और लड़कियां दोनों ही इस रेमेडी को इस्तेमाल कर सकते हैं। लड़कों को तो बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी इसे लगाने में। ठीक है, तो आपने इसे लगाकर कम से कम पच्चीस से तीस मिनट के लिए अपने बालों में ऐसे ही छोड़ना है। ठीक है, आप आधे घंटे तक मतलब आराम से इसे रख सकते हैं अपने बालों में। अब मैं लगाने जा रही हूँ अपने बालों में शावर कैप। अगर आपके पास शावर कैप नहीं है तो आप पॉलीथीन भी लगा सकते हैं। दरअसल इसको लगाने का रीज़न यही है कि हम नहीं चाहते हैं कि multani mitti ड्राई हो, क्योंकि multani mitti हवा के कांटेक्ट में आने पर ड्राई हो जाएगी, सूख जाएगी, तो फिर उसे बालों से निकालने में हमें दिक्कत होगी। इसलिए हम इस तरीके से पॉलीथीन या शावर कैप पहन लेंगे जिससे कि multani mitti सूखे नहीं। और हेयर बाथ ले लिया है मैंने आधे घंटे के बाद। आप देख रहे हैं कि मेरे बाल और भी ज़्यादा शाइन करने लगे हैं। ठीक है, तो यही रीज़न है मेरे बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हैं, इतने ज़्यादा लंबे हैं, घने हैं, क्योंकि हमेशा मैं नेचुरल रेमेडी ही ट्राई करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ऐसे ही वीडियोस आगे देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद पास वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना।